आ रही है Tata Blackbird SUV Car जी है दोस्तों, Tata Motors इसी साल में कभी भी अपनी नई SUV गाड़ी Blackbird को लांच करने वाली है Tata की ये गाड़ी हाली में लांच हुई छोटी Macro SUV Car पंच पर आधारित होने वाली है Tata Blackbird SUV गाड़ी सेफ्टी की मामले में काफी दमदार होने वाली है अगर आप भी अपकमिंग Tata Blackbird SUV गाड़ी के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बिलकुल मिस्ट न करें वीडियो को भी से एक लाइक कर दीजिए इसके साथ ही हमारे चैनल एन हिंदो को सब्सक्राब करके बेल के आकोन को भी दबा दीजिए ताकि आप कोई भी वीडियो मिस्ट न करें अपकमिंग Tata Blackbird SUV गाड़ी की बारे में बात करें तो ये गाड़ी देश की सबसब सस्ती Micro SUV गाड़ी होने वाली है Tata Blackbird SUV गाड़ी साइज में Tata 5 से छोटी होगी लेकिन लुक्स और डिजाइन के मामले में ये गाड़ी बाके सेग्मेंट के गाड़ीों के चुट्टी करतेगी ये तब पक्का है 2022 Tata Blackbird SUV में मिलने वाले इंजिन के अगर हम बात करें तो इसमें कमपनी दो इंजिन का विकल्ब देगी जिसमें पहला है 1.2 लीटर 3 सिलेंडर रेवर ट्रॉन एंजिन जोके 86 PSP की पावर और 130 न्यूटर मीटर का पीक टॉक जनरेट करेगा ये एंजिन 5 स्पीड के मैनवल और और आटमाटिक गे बाक्सर लेस होगा वही दूसरा है टॉप वेरियंड जिसमें 1.2 लीटर का टॉबो पेट्रोल एंजिन का इस्तिमाल किया जा सकता है जिसका इस्तिमाल कमपनी ने एल्ट्रोस आई टॉबो में किया था इस एंजिन से 110 PSP की पावर और 140 न्यूटर मीटर का पीक टॉक जनरेट होता है ये एंजिन भी 5-speed के manual और automatic gas box से less होगा डिजाइन के अगर हम बात करें तो upcoming Tata Blackbird SUV गारी का front look काफी aggressive होने वाला है Blackbird SUV में छोटा grill और bumper पर LED projector headlamp और fog lamp दिये गये है Headlights के उपर slim LED daytime running lights दिये गये हैं जोके काफी खूफ सूरत लग रहे हैं जानकारी के लिए बता दें कि Tata Blackbird की ओफ रोड टेस्टिंग की जा रही है जोके देखने में काफी bold और aggressive है पीचर्स के तौर पर Tata Blackbird SUV में traction control, hill load assist, hill start assist जैसे पीचर्स से loaded होगी Tata की ये कार वहीं इस SUV में 7 इंच का floating style touchscreen infotainment system भी दिया जाएगा इसके अलावा इसके touchscreen infotainment system में Android Auto और Apple CarPlay currentivity के साथ साथ IRA current technology भी दी गई है वहीं इसमें हमन का premium sound system भी दिया जाने वाला है इसमें multi steering wheel, dual tone interior और digital instrument cluster भी मिलेगा Tata Blackbird SUV Guardi के size के अगर हम बात करें तो लगबग 185 mm का ground clearance और 16 इंच के चमचमाते alloy wheels दिये गए हैं जो कि इससे off-roading के लिए बहतर बनाते हैं launch date के अगर हम बात करें तो Tata Blackbird SUV Guardi को company इसे साल में कभी भी लाँच कर सकती है रही बात कीमत की, तो बता दें 2022 Tata Blackbird SUV Guardi को company 3,57,000 रुपए के शिरुवाती कीमत में launch कर सकती है और ये कीमत 5,00,000 रुपए तक जाने की उम्मीद है अब आपका क्या प्लान है मेरा भाई? क्या आप भी इस नए साल में upcoming Tata Blackbird SUV Guardi को launch होते हैं खरीदना चाहोगे या नहीं? हमें आप comment करके जरूर प्रताइए साथी वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को करें ज्याद से ज्याद से शेर Thank you very much